Hello everyone, welcome back to my channel So, आज के इस वीडियो में मैं आपके लिए लिए हूँ Another Job Update जो की है Document Verification का बहुत दिनों पहले मैंने Same Job Update आपके साथ शेर किया था इन कई सारे लोग जो की यहाँ पर सिलेक्ट होके अपना काम शुरू कर चुके है And I hope आप भी यहाँ पर जोदी से सिलेक्ट होके आप काम शुरू कर देंगे क्योंकि बहुत ही Basic सी Eligibility Crater है तब 3 Job Portals पे Same Job Vacancy अपडेटेड है And Different-Different Vacancies के साथ तो Make Sure करें वीडियो को एन तक देखी ताकि सारे Steps आप अच्छे से जान पाए किस तरीके से Apply करना है क्या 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 रोल से Response Portals रहने वाली है Salary भी अलग-अलग Job Portals पे Different-Different है कहीं पर आपको Per Day की Wages में जिसे Per Day आपको Salary यहाँ पर Pay हो रही है कहीं पर आपको Monthly Salary मिल रही है तो इस तरीके से यहाँ पर यह सारे डीटेल्स में आपको बताऊंगी कैसे आपको Apply करना है क्या-क्या काम करना होगा तो चली वीडियो स्टार्ट करते हैं अगर आपके लिए वीडियो helpful होती है ऐसी और जब अपडेट जेकना चाते हैं आपको कही पर जानी की ज़रूरत ही है अगर आपके पास कोई भी laptop के PC नहीं है तो आप अपने mobile phone से भी यह काम को कर सकते है इसकी बाद देखिए यहाँ पर gender क्या-क्या दिया गया है male, female दोनों apply कर सकते है आप एक student है, housewife है, retired है आप यह काम कर सकते है qualification देखिए, यहाँ पर 10th या 12th आपने पास किया है तो भी आप यहाँ पर apply कर सकते है जादा preference यहाँ पर 12th and graduate को दिया जाएगा इसकी बाद देखिए, यहाँ पर आपका profile name क्या रहने वाला है तो profile name यहाँ पर जैसे की मैंने कहा आपको document verification का का काम है तो यहाँ पर इसी तरीकी का आपका काम रहने वाला है जो documents होते हैं आपने देखा होगा कि बहुत सारे banks में आपको बहुत सारे documents यह होते हैं कोई भी account open करने के लिए या किसी भी काम के लिए आपको documents बहुत ज़दा important होता है तो यहाँ पर आपको documents जो दिये जाते हैं customer से लिए जाते है वो documents यहाँ पर analyze करना होगा तो आपको तुरंत ही उनको call करके बताना होता है कि यह document आपका missing है कोई भी customer को और वो document आपको पूरपर रखना होता है इसी तरीकी का आपको basic सा काम होता है document verification का जो document वो आपके साथ share कर रहे है वो 100% genuine है या नहीं तो ये सारे चीज़े आपको यहाँ पर check करनी होती है जिसको आपको बहुत ही proper और ध्यान से work करना होता है यहाँ इसी तरीके का काम है आपका basic से reacting quickly to client request अगर आप कोई भी client को कुछ भी request होता है जिसे कि कभी-कभी ऐसा होता है कि किसी के पास अधार कार्ड नहीं होता है तो उसके पदले में वो क्या submit कर सकते है तो ये सारे solutions आपको provide करना होता है बहुत सारे अलग-अलग documents होते हैं जिसकी knowledge आपके पास होनी चाहिए थोड़ी बहुत यहाँ पर आपको proper training दी जाएगी जिसे कि यहाँ पर preferences हो आप तो भी अगर आपके पास कोई experience नहीं है तो भी आप यहाँ पर काम कर सकते हो थोड़ी knowledge आपके पास होनी चाहिए और बाकी यह सारे आपको दे देंगे कि किस सरी किस आपको यहाँ पर काम करना होगा यह जो काम है work type है यह full time है आप यहाँ पर full time काम करेंगे part time job available नहीं है तो full time अगर आप free हो काम करना चाहते हो तो बहुत ही basic सा काम है आप यहाँ पर ज़रूर reply कर सकते हो schedule क्या रहने वाला है day shift में आपको काम करना है night shift नहीं है यह day shift में आप काम कर सकते है comfortably salary यहाँ पर कैसे मिल रही है आपको देखिए सबसे पहला जो job update है वो हमारा indeed की और से है यहाँ पर देखिए आपको salary per day की मिल रही है मतला per day यहाँ पर आप 3-400 यहाँ पर से earn कर सकते है यह depend करता है यह आपको कुछ target देंगे यतने documents आपको एक खटे करने होंगे या फिर proper आपको रखने होंगे इस तरीके से जो अपरा second job update है यहाँ पर आपको मिलता है salary 13,000 लेके 16,000 जो कि यहाँ पर salary रहने वाली है और month यह depend करती है आपको कितना knowledge आपकी qualification क्या है और किस तरीके से आपके काम करते हो और interview कैसे crack करते हो interview कैसे रहने वाला है वो मैं आगे आपको वीडियो में बताऊंगी तो यहाँ पर यह सारे चीज़े depend करते हैं उसके बाद ही आपका actual salary आपको बताया जाता है अब बात कर लेते हैं यहाँ पर आपको benefits क्या क्या मिल रही है तो benefits देखें यह work from job opportunity आप अपने घर से काम कर सकते हो आप अपने mobile phone से काम कर सकते हो अगर आपके पास laptop के PC नहीं है इसके बात देखें यहाँ पर आपको कुछ medical insurance मिल जाता है इस तरीके से provident funds यहाँ पर आपको मिलते है and also यहाँ पर जो कि आपको letter of recommendation मिलता है once अगर आप यह काम leave कर देते हो तो यह जो कि है permanent job है अगर आप permanent करना चाते हो तो आप permanent कर सकते हो and अगर आप यहाँ पर से leave कर जाओ तो आपको proper letter of recommendation मिलता है इसके साथ-साथ आपको यहाँ पर experience मिलता है तो जरूर यहाँ पर जाके आपको apply करना है किस तरीक से apply करना है देखिए मैंने direct link आपको description box मिलता है इसके साथ-साथ मैंने direct HR का भी number आपको दिया है तो आप चाहो तो directly अपना जो की है resume share कर सकते हो उनके साथ and यहाँ पर आपको कोई भी call या message इस तरीके से नहीं करना है directly whatsapp पे आप अपना resume forward कर दीजिए यह कौन सी job opportunity है उसके साथ and उसके बाद आपको wait करना है उनका reply आपको आजाएगा अगर आप यहाँ पर eligible होंगे so इसी तरीके से यहाँ पर आपको apply करना है यहाँ पर आपका interview कैसे रहने वाला है interview देखिए बहुत ही basic सा होगा यहाँ पर सबसे पहले आपकी verification skills देखी जाएगी आपसे कुछ ऐसे test लिये जाएगे जिसमें accuracy चेक की जाएगी कितना properly आप चीजों को कर लेते हो इसके साथ साथ आपकी communication skills देखी जाएगी कि अग यहाँ पर जिसे की customer के साथ आपको बात करना होगा कोई verification या फिर कोई customer ऐसे होता है कि वो समझने कोही ready नहीं होता है तो आप किस तरीके से उनको handle करते हो और यह सारे चीज़ें यहाँ पर आपसे पूछी जाएगी यहाँ पर आपके test में देखी जाएगी तो इसी तरीके से आपका जो की interview process रहने वाला है description box मेंने direct link दिया है अभी जाके यहाँ पर apply करिए कोई भी doubt तो comment करके जरूर पूछिए और ऐसी all job updates देखना चाहते हैं तो चानल को subscribe भी जरूर कर लीजे और आपका experience कैसा रहता है में आपका comment section में जरूर शेयर करें So yeah that's about it चली मैं आपसे मिलती हूँ में एकली वीडियो में तब तक लिए take care and bye bye